दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बिहार बोर्ड 12th Exam 2021 के लिए केमिस्ट्री का 30 Guess Objective को क्लियर करूंगा, जो कि 2021 एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। इससे पहले फिजिक्स का 45 Guess Objective को समाप्त कर दिया गया है। आप लोग अभी तक नहीं देखे हैं तो जाइए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस वीडियो को आप लोग जरूर से जा करके देख लीजिएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम लोग केमिस्ट्री का 30 Guess Objective को समाप्त करेंगे। वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों, अनअकैडमी पर मेगा मैराथन विथ माइस्ट्रो शुरू हो रही है। थर्ड दिसंबर फ्री ऑन अनअकैडमी। तीन दिसंबर से अनअकैडमी पर बिल्कुल फ्री में जेईई मेन एंड एडवांस 2021 के लिए free special class by India's top educators for IIT JEE free special class दिया जाएगा इंडिया के टॉप एडुकेटर्स के द्वारा, जैसे में भास्कर प्रसाद, डीसी गुप्ता, इस तरह से टॉप एडुकेटर्स के द्वारा दिया जा रहा है। तो आप लोग फ्री में प्रिपरेशन कर सकते हो। इसके लिए आप लोगों को प्ले स्टोर में सर्च करना होगा अनअकैडमी लर्निंग ऐप। उसके बाद अनअकैडमी लर्निंग ऐप को आप लोगों को इंस्टॉल कर लेना होगा। अनअकैडमी लर्निंग ऐप इंस्टॉल हो चुका है। अब आप लोगों को वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस लिंक पे आप लोगों को क्लिक कर देना होगा। जैसे ही लिंक पे क्लिक कीजिएगा आप लोग यहाँ पे अपना प्रिपरेशन कर सकते हो। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों, आप लोग चाहें तो टेस्ट के रूप में भी दे सकते हैं कि आप लोगों को 30 ऑब्जेक्टिव में कितना सही हो रहा है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में है स्पेल्टर है। देखिए स्पेल्टर जो कि एक अशुद्ध जिंक है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो स्पेल्टर जो कि अशुद्ध जिंक है, तो यहाँ पे फर्स्ट का बी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में है एक फैराडे विद्युत कितने कूलम के बराबर होते हैं। एक फैराडे छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम के बराबर, दो का ए हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर तीन में है रवा कितने प्रकार के होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 2021 एग्जाम के लिए। तीन का सी हो जाएंगे, रवा जो कि चार प्रकार के होते हैं। क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में है प्रबल वैद्युत अपघट्य में लेमडा एम का मान। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से सही कौन है, थ्योरिटिकल क्वेश्चन है। चार का ए हो जाएंगे, यानी प्रबल वैद्युत अपघट्य में लेमडा एम का मान तनु करने पर बढ़ता है। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे पूछा गया है ग्लिसरॉल है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, पाँच का सी हो जाएंगे, ग्लिसरॉल जो कि ट्राहाइड्रिक एल्कोहल है, पाँच का सी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर छः की ओर चलते हैं। जिंक है एक, जिंक क्या है, तो छः का ए हो जाएंगे, जिंक जो कि संक्रमण तत्व है।
क्वेश्चन नंबर सात की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात में है ज्वर कम करने में प्रयुक्त दवा को कहते हैं। हम लोग क्या कहते हैं? ज्वर कम करने में प्रयुक्त दवा को ज्वरहारी कहते हैं। तो सात का सी हो जाएंगे, ज्वरहारी। सात में है पॉलीथीन किसका बहुलक है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आठ का बी हो जाएंगे, एथिन। एथेन और एथिन में आप लोग ध्यान दीजिएगा, पॉलीथीन यहाँ पे पूछा गया है, पॉलीथीन तो यहाँ पे एथिन हो जाएंगे, राइट आंसर बी हो जाएंगे आठ का। क्वेश्चन नंबर नौ में है फ्रुक्टोज का सूत्र। फ्रुक्टोज का सूत्र क्या हो जाएंगे? नौ का ए हो जाएंगे, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दस में है मिथाइल नाइट्राइल का सूत्र क्या होंगे? दस का बी हो जाएंगे, C H three C N हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में है ऑक्जेलिक अम्ल का आइपक नाम। ऑक्जेलिक एसिड का आइपक नाम क्या हो जाएंगे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ग्यारह का सी हो जाएंगे, एथेन डाइओइक एसिड हो जाएंगे, यानी अम्ल हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बारह में है एच सी डबल ओ एच का आइपक नाम क्या हो जाएंगे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बारह का क्या हो जाएंगे? सी हो जाएंगे, मिथेनोइक एसिड हो जाएंगे, यानी अम्ल हो जाएंगे। तेरह में है निम्नलिखित में से कौन अक्रिस्टलीय ठोस है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें अक्रिस्टलीय ठोस कौन हो जाएंगे? तेरह का सी हो जाएंगे, कांच हो जाएंगे। चौदह में अक्रिस्टलीय ठोस के रूप में जाना जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, चौदह का बी हो जाएंगे, झूठा ठोस को अक्रिस्टलीय ठोस के रूप में भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में है मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या होती है। मूल क्रिस्टल तंत्रों की संख्या सात होती है, तो पंद्रह का ए हो जाएंगे। सोलह में N A C L crystal की संरचना होती है, कैसा होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो सोलह का क्या आ जाएंगे? सोलह का बी हो जाएंगे, जो कि फलक केंद्रित होता है N A C L crystal की संरचना। संरचना से भी एक सौ दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह में है मोलरता को व्यक्त किया जाता है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, सत्रह का सी हो जाएंगे, मोल प्रति लीटर। क्वेश्चन नंबर अठारह में है फैराडे का विद्युत विच्छेदन का द्वितीय नियम संबंधित है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, अठारह का बी हो जाएंगे, विद्युत अपघट्य के समतुल्य भार से। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में कॉपर पायराइट का सूत्र है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कॉपर पायराइट का सूत्र क्या हो जाएंगे? उन्नीस का बी हो जाएंगे, C U F E S two हो जाएंगे। बीस में है किस ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व तत्वों कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बीस का सी हो जाएंगे, डी ब्लॉक हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, इक्कीस में पूछा गया है सल्फाइड आस्क का संहरण किया जाता है। सल्फाइड आस्क का संहरण किसके द्वारा किया जाता है? फेन उत्प्लावन विधि द्वारा। इक्कीस का ए हो जाएंगे। बाईस में है इथाइन में पाई बॉन्डों की संख्या, इथाइन में पाई बॉन्डों की संख्या कितनी होती है? तो बाईस का क्या आ जाएंगे? बी हो जाएंगे, दो होती है। इथाइन में पूछा गया, आप लोग ध्यान दीजिएगा, इथाइन में पाई बॉन्डों की संख्या इथाइन में पाई बॉन्डों की संख्या दो होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस में है बीसीसी एकल सेल की संकुलन क्षमता। संकुलन क्षमता आपको एक से दो ऑब्जेक्टिव इससे पूछे जाते हैं कंफर्म। तो बीसीसी एकल सेल की संकुलन क्षमता पूछा गया है, तेईस का बी हो जाएंगे, यानी अड़सठ प्रतिशत हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस में पूछा गया है निम्न में सबसे अच्छा विद्युत का सुचालक, चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से सबसे अच्छा विद्युत का सुचालक कौन है? चौबीस का बी हो जाएंगे, यानी ग्रेफाइट हो जाएंगे, ग्रेफाइट हो जाएंगे। पच्चीस में है हीलियम का मुख्य स्रोत है, पच्चीस का बी हो जाएंगे, रेडियम हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में है समान ताप एवं दाब पर किसी गैस के एक मोल का आयतन है, कितना हो जाएंगे, कितना होता है छब्बीस का, छब्बीस का बी हो जाएंगे, बाईस पॉइंट चार लीटर होते हैं, याद रखिएगा आप लोग। सत्ताईस में है रवादार ठोस है, तो यहाँ पे सत्ताईस का ए हो जाएंगे, हीरा हो जाएंगे। चार ऑप्शन दिए गए, इसमें से हीरा हो जाएंगे, रवादार ठोस पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में है जो कि एनिलीन में पाई बॉन्डों की संख्या, आप लोग ध्यान दीजिएगा क्या पूछा गया है, एनिलीन में पाई बॉन्डों की संख्या अट्ठाईस का डी हो जाएंगे, तीन हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर उनतीस में है किसी भी पदार्थ के क्रिया करने का दर निर्भर करता है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, उनतीस का ए हो जाएंगे सक्रिय द्रव्यमान पर, किसी भी पदार्थ के क्रिया करने का दर निर्भर करता है सक्रिय द्रव्यमान पर। क्वेश्चन नंबर तीस की ओर चलते हैं, उजला और पीला फास्फोरस है, उजला और पीला फास्फोरस है, तीस का ए हो जाएंगे, अपरूप होते हैं। इस तरह से हम लोग तीस ऑब्जेक्टिव को समाप्त कर लिए। अभी आप लोगों को कौन-कौन से सब्जेक्ट का वीडियो चाहिए नीचे कमेंट कर दीजिए, साथ ही साथ आप लोगों को तीस ऑब्जेक्टिव में कितना सही हुआ ये भी नीचे कमेंट कर दीजिएगा। अब आप लोगों को वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। और आप लोग अभी तक फिजिक्स का ऑब्जेक्टिव नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जा करके देख लीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।